कि युपकर आने दोयान आप आयों यहां हम सुनाएंगे उसका अनला ओपिडेश क्यार दिवा आपके बारे में तो फुरा खोटा जैनले तलतर यह से आपके चरीत रहे हैं कि सही बतारां में यह के इस बंदा उनकोर अपने आपने नहीं इपारत निखेगा मैं अब हमारा साथ भूलोगे मैं तो मुझे डर लग रहाता था मुझे डर लग रहाता था कि में तमीटा पढ़ने की मिये पूर। अचानक आते हैं उन्दीब बयाने मेरे को जिम्मेदारी सोती है बहुत थे संचारन की. अब आपना बाफ बाप दोड़ाने के लिए संचारन की अब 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 लग एशे बड़ी जिम्मेदारी अर फिर चलो धीग यह संचारन की. और क्यों चाहां हिमाले परवस बेटेंगे मंचों पर और उनके सामने एक छोटे से कणको आप संचारम देते हो इस बात के लिए मेरी साथ पीडिया पुंजिप बईया की आभाले रहेंगी क्योंकि इन्होंने कि आज मेरे साथ के में इसे बाद में मिलूगा जो भी करना है इसे दोगाला भी करना है कि मैं काले करना को साथ गतिक पुदान करता हूं और जितनी मार में करता हुआ अभी प्रेमिर भाएंट पड़ी अब उस परसें सीधा माजूरिय और स्रजाज की और बढ़ते सहब प्रेम करना अपने आप में अधिगूत विशे प्रेम भारत में अच्छा प्रेम करना अच्छा आपको कटा जी ने दरखी बार में प्रेम कर नाम लिया और संधार वाले खुश होगे कि आज हमारा चलेगा क्योंकि सही प्रेम आपको अम यहां यह तो नर्वस थे अच्छा सौंपल्य गलासेज की बच्चे है इतने मनीशी इतने बुद्धी जीवी आदर ने पुशत अंजिसर के विद्धार थी रजय ने कहें का धाम लाई दी मन में और फिर सारी शिक्षण की तयारी कर रहे अच्छब आसे बताराओं मैं सब बिएड करके बाद लगम आदमी का धर्व हो जाता है इन के तेयरी करना नहीं सब्सक्राइब मुझे दो एक लड़की ने कहते है की मेरे इश्क में पणा हो जाओ प्रेव कर सकते हैं आपसंटेसे लोग कर सकते है अब हमारा जैसे दू लोग क्या करे हैं मेरे इस्क में फटा हो जायो मैंने का आ跳ी भी बरती हाल यह दधा हो जायो मतलब, क्या करें आजी, हमने तो, इस्वी मतलब, या दिख्या हम, उमको छोटे जा कलम कारे जाब, तैपी कुस्पी मान देते, काफ़ाग, आदेनिया दादा मुतरपणी राजी और दुर्कासिंटरजी धाजो, परसान जी, इंडिया से बड़े कलम कार, हम छोटे जोटे ज मैं स्वार को चेंज करता हूँ, मजूर्य और स्पंगार के लेकत लेकता हूँ, परेंट का इसा कलम कार, जिको आप सुमोगे, तो आपको सैधान दिक मान सुकर आप इतुल प्राइप की दूशों में घुमोगे, मैं आमसी करता हूँ, प्रेंग के उस तभी को, उनके बार आत्मा के शंदर्य का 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 शं आपिषीयों कि संता नहीं नहीं के वंशर बन चुके हैं, तो एक बार मैं आमत्रिक ज़ता हूँ, आशुतों से शाराज, जो गीतों कि आपकी भीज़ में भुषान के पहलाएंगे, एक बार खोच दानी जबने लिखाएंगे आपको इतोर दानी जबने ज़िए आपको इतो अब दूसरी टेंसे जो आपको एक बाए टेंस आपको आई सब्सक्राइब मन्स को नमन करता हूँ सभी वरिष्ट कभियों को सभी आदनी लोगों को सबको नमन करता हूँ तो प्री आजीत्री वाज़ता बात कर रहे हैं कि सफल क्लासेज के बच्चे मैं एक सार बड़े दुकूमट मैं एक सार पड़ा हो आए मैंने यानपे और मैं जाए तो हूँ बिडी दो बिल्कुल फिडी दो और मैं जानता हूँ कि सफल क्लासेज के बच्चों में प्रतिवा एक सा कि चुलू वी यह बिल्कुल आँ जुती आँ दिखेगी आपको एक बिन, सब तब दिखेगी ज़े वीट करी जड़ा है, उससे पेले एक एक प्रतिबार का अगलन विड़ना मुश्किल है ने, मैंने आते ही कर लिया, इसका रोप्सित प्यार में बहुत उच्छोल है, मैं आते ही कर चुछा हूँ इतकार होने के पुर्मिका से, सब रुदम में आपके समझ प्रतिया रखना चाहता हूँ जो एक लेखर के मन को दर्शाती है, कि किस तरह वेक्ती अपने जीनों के अनुभूं को कविताओं में, जीनों में, गजिलों को प्रतार के प्रतार के लिखेगी राप पर चलती है, मा मात्री गनगूरतम संग में सबत और हे अनश्वर पर तुम्हारा ध्यान पाकर हम दिये से जल्दिये हैं, इस तरह तुद को तेरा आसत करते जा रहे हैं, हर कदब पर हम तुम्हें अभिवक्त करते जा रहे हैं हम दोने की कोशिश की दियेगा, कि प्रेम वो प्रेम वो सारांच है, प्रेम के सारांच में हैं अनिकिलत कितनी दिचाहें, और प्रेम का हर वेद तुम्हें निश्वर से ये नाता रहा है, हर समय पर हर मनुजरस प्रेम को गाता रहा है, हम उसी दुन को कलम से व्यक्त करते प्रेम कभी तो अन अनुबन जित चंचल मन का अनुबन जनुबन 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 जनु प्रेम कभी निर्मल कुमल, एहसासों से शोवित चंदन, कभी प्रेम हेत्याग, कभी प्रेम हेत्याग, अनिश्चित मन काई मन से वंदन, प्रेम कभी मीराता, पत्थर के मोहन संग इस पंदन, प्रेम कभी मीराता, पत्थर के मोहन संग इस पंदन, प्रेम कभी मीराता, तो यह प्रेम का मुक्तक था, अब एक गीत कार की भूमिका से थोड़ा सा बाहर आते हुए में गीत कार की भूमिका में इतु हम आज़ती के स्वर कारिकरम में शिर्पद कर रहे हैं तो मैं भाई प्रविन कुमार ने जो रचना यहां पर सुनाई है, संगर्षों से भरी हुई, उन्हीं संगर्षों पर एक गीत में आपको सुनाना चाहता हुए, गीत के बोल है, ज़ा बताओ दीपक इतने अंदकार में, तो इकलोते आखिर कब तक जलपाओ, पहरत सुन बरे कि चरा बताओ दीपक इतने अंदकार में, तुम इकलोते आखिर कब तक जलपाओगे, चरा बताओ, दीपक इतने अंदकार में, तो मैकलों के आखिर कब दग जल पाओ, जला बताओ और देखें आन्रकार कैसा है, एक दिये के लिए की जलना मुश्किल है और स्रस्टी में कहके विड़ा मना है, समध नहीं कुछ कीजिए जो मेरे भाई पीच में उठ रहे हैं, और कविता सुनी या करभिया कि स्रस्टी का सूरत खुद में ही अस्त हुआ है, अंधियारी दुनिया के आगे पस्त हुआ है काल चक्र भी अपनी जति को बढ़ा रहा है तब जाकर के ही विनाश आश्वस्त हुआ है काल चक्र भी अपनी जति को बढ़ा रहा है तब जाकर के ही विनाश आश्वस्त हुआ है सब विलीन होते जाते इस भी शणशण में क्या तुम भी कुद में विलीन हो बुझ जाओगे जराबताओ जराबताओ जीपके इतने अंदिकार में जराबताओ जराबताओ जीवन में आप जो भी की तैयारी कर रहे हो यह जीवन की सबसे बड़ी है आपकी एक सरी की के संगर्श है इसमें आप कदम दर कदम भाते भी हो जीते भी हो लेकिन आपका मनोबत जो है जो जुबूरता नहीं है वह ही आपको आगे बढ़ाता है क्या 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 आती है अपने जीवन में संगर्शों में संगर्श क्या आते हैं अगले बंदर में उनको मांगने का प्रियास किया है के शन शन प्रतिवादा से डटिगर लड़ना हूगा शन शन प्रतिवादा से डटिगर लड़ना हूगा आंदी की विपरीत शामें बढ़ना होगा जब बाती जल जल घूमी पर गिर जाएगी तब तब लो तो उपर उपर चड़ना होगा शम्ता का सर्वस्व विधाता से लेकर तुम क्या अपना वर्चस्व बचा कर दिखलाओ जराबता हूँ पीप पेशने अंदिकार में तुम इकलोते आखिर कब तक दलपाओं जराबता और आकरी मंद में गेत का आपके सामें रखता हूँ जिकां झाहन दीजिए गैस गेत का मुझ होता है उसको आपके समग सब्रियास करता हूँ जब ब्यकटि अपने जीवन में संकर्ग्सों से जीत जाता है ये गीत में पूत भार भुंदूराता हूँ कि जब भी मैं इसकी गीत को भी मुनाता हूं, यह मुझे पुछ को प्रेड़ना करता है। उसी भाउ से मैं आपके समझ इस गीत को रखता हूं। जब व्यक्ति आपने जिवन में संगर्शुम्ट के माद्यांप से तो उसके बात का क्या भाउ होता है। जब विजय स्री उसको मिलती है तो क्या भाउ होता है। कि विजये त्वार्श जब तेरा अभिवादन होगा, साक्षी सारावन परिवत और उपमन होगा। कि विजये त्वार्श जब तेरा अभिवादन होगा, साक्षी सारावन परिवत और उपमन होगा। धरती सक्त सुरों का योग बनाएगी फिर नवप्रसन का सेशोवित नवद का मन होगा। जीवन का निर्धारित शण वह के सारा होगा। जिस शण तुम जीवन में फिर जीवन पाओगे। धरा बताओ धरा बताओ धरा बताओ जीवत ने अनकार में। तुम इगलों के आखिर कब तक जल पाओगे।